Hello and welcome back my dear soul family. कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी बहुत अच्छे हैं, खुश हैं, पॉजिटिव हैं एंड सबसे इम्पोर्टेंट बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं। एंड आज की जो वीडियो है उन लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है जो लोग अपना marriage manifest नहीं कर पा रहे हैं या फिर आप किसी को चाहते हैं और फैमिली वाले उसके लिए राज़ी नहीं हैं, तो चाहे जैसी भी प्रॉब्लम है मैरिज को लेके, तो आज आपकी प्रॉब्लम सॉल्व होगी। इस वीडियो को अगर पूरा देखते हैं, अच्छे से बातों को समझते हैं एंड then आप चीज़ों को फॉलो करते हैं, तो डेफिनेटली आप जैसा पार्टनर चाहते हैं वैसा पार्टनर मिलेगा। एंड अगर आप चाहते हैं कि जिस पार्टनर को आप चाहते हैं उससे आपकी मैरिज हो जाए तो वो भी होगा। बट अगर आप चैनल पे नए हैं तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे प्रेस कर लीजिए ताकि डेली जो मैं दोनों टाइम वीडियो डालती हूँ उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो शुरू करते हैं वीडियो को लेके red tara ma का नाम। तो जो लोग भी marriage manifest करना चाहते हैं और नहीं हो पा रहा है तो उन्हें क्या करना है, उन्हें करना है red tara mantra की चैंटिंग। जी हाँ, सही सुना आपने। और इसके ऊपर मैंने पहले भी वीडियो डाल रखी है, लेकिन क्या कहूँ मैं, आप लोग चेक नहीं करते हो अच्छे से या जो भी हो, आप लोग ये जो बार बार कमेंट करते हो कि marriage manifest करना है, तो उसके लिए सबसे अच्छा ऑप्शन है red tara mantra. इससे अच्छा कुछ हो ही नहीं सकता अगर आप सही ढंग से करते हैं तो। तो चलिए बताती हूँ कि सही ढंग से कैसे करना है। उससे पहले आप ये जान लीजिए कि किसे किसे नहीं करना है। मैंने पहले वाली वीडियो में भी बताया था कि अगर आप बहुत हाई वाइब्रेशन में हैं, खुश हैं, पॉजिटिव हैं, तो आपको इस मंत्र की चैंटिंग नहीं करनी है, क्योंकि ये मंत्र आपकी हीलिंग करता है। और जबकि आप पहले से ही खुश हैं, हील हैं और फिर भी इस मंत्र की चैंटिंग करते हैं तो इसका उल्टा इफेक्ट पड़ता है आप पे, क्योंकि ये नेगेटिव लोगों को हील करने के लिए है। जो लोग पहले से ही पॉजिटिव हैं उन्हें ये कैसे हील करेगा, तो वो हो सकता है कि नेगेटिव हो जाए। इसलिए इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। बहुत लोग नहीं बताते हैं वीडियो में, लेकिन आपको जानना ज़रूरी है कि आप जिस मंत्र को यूज़ करने जा रहे हो, चैंट करने जा रहे हो, वो आप पे वर्क कैसा करेगा, जैसी आपकी स्थिति है उसके अकॉर्डिंग। तो अगर आप पॉजिटिव हैं तो आपको ये मंत्र नहीं चैंट करना है। अगर आप बहुत ज़्यादा नेगेटिव हैं, रिश्ते मैनिफेस्ट नहीं हो रहे हैं, कोई सा भी relationship, लेकिन ख़ास करके अगर marriage manifest नहीं हो रहा है, तो ये मंत्र आपके लिए बहुत ही मैजिकल तरीके से काम करता है। तो चलिए जान लेते हैं कि मंत्र की चैंटिंग करनी कैसे है। तो सुबह में आप जब भी आँख खुलती है आपकी, आप अपना हाथ पैर उठ के ज़रूर धो लेंगे। एंड आप ले सकते हैं कमल गट्टे का माला या फिर आप रुद्राक्ष का माला भी ले सकते हैं।
माला में 108 मोतियाँ पहले से ही होती हैं, इसलिए आपको काउंट करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। अब आपको सिंपली कोई आसन लगा लेना है किसी भी चीज़ का। अब आपको या तो उत्तर की तरफ अपना फेस करके बैठना है या फिर पूरब की तरफ फेस करके बैठना है। बैठने के बाद आप अपनी विश बोलिए रेड तारा माँ से, उनको याद कीजिए। इस वीडियो में भी आपको उनका इमेज दिख रहा होगा, तो उनकी इमेज देख के उनको याद कीजिए, विजुलाइज कीजिए कि रेड तारा माँ आपके पास हैं एंड आप अपनी सारी प्रॉब्लम उनको बता रहे हैं या बता रही हैं। सारा बताने के बाद आप उनसे कहिए कि मुझे ये चीज़ें मैनिफेस्ट करनी है। अगर आप मैरिज की बात कर रहे हैं तो आपको बोलना है कि हे रेड तारा माँ, मैं इस इंसान को चाहती हूँ, जो भी पार्टिकुलर उनका नाम हो उनका नाम आप ले सकते हैं। एंड आप बोलेंगे, अगर आप लड़की हैं तो आप बोलेंगे कि मैं इस इंसान को अपने पति के रूप में पाना चाहती हूँ। एंड अगर आप कोई लड़का है तो आप बोलेंगे कि मैं इस लड़की को अपनी वाइफ के रूप में पाना चाहता हूँ या अपनी धर्म पत्नी के रूप में पाना चाहता हूँ। यहाँ आपका आधा से अधिक प्रोसेस डन हो गया। जैसे कि आपने जब बोला कि उनसे आप शादी करना चाहते हैं तो आपने अपनी शादी को भी विजुलाइज़ कर लिया, आपने सोच लिया कि वो मेरी पति या पत्नी बन चुका है। आपने माता रानी से अपनी प्रॉब्लम भी बता दी, उसके लिए सोल्यूशन भी मांग लिया। अब क्या करना है, अब सिर्फ माता रानी को विजुलाइज़ करना है और ऐसे विजुलाइज़ करना है कि रेड तारा माँ आपको ब्लेसिंग दे रही है, ऐसे अपने हाथों को खड़ा करके कि यस तथास्तु, जाओ, तुम्हारी ये विश बहुत जल्दी मैनिफेस्ट हो जाएगी। और अब आप मंत्रों की चैंटिंग स्टार्ट कीजिए। 108 बार करना है। उसके बाद जो भी अभी आपने किया उसको भूल जाना है। फिर आप शाम को कर सकते हैं या फिर नेक्स्ट डे कर सकते हैं, आपके ऊपर है। आप चाहे तो दोनों टाइम करें, जल्दी चाहिए आपको रिज़ल्ट तो, या फिर एक टाइम ही कर ले सुबह में। जान लेते हैं उस मंत्र को जिस मंत्र से आपकी लाइफ में इतना सारा मैजिक होने वाला है। तो वो मंत्र है ओम तारे तम सोहा। एक बार फिर से रिपीट कर देती हूँ, ओम तारे तम सोहा। बस छोटा सा ये मंत्र है और ये मंत्र आपकी लाइफ में इतना मैजिक करेगा कि आप कमेंट बॉक्स में आके बोलेंगे कि यस मेरी marriage manifest हो गई है, या फिर ये भी बोल सकते हैं कि आपकी मैरिज हो गई है। बहुत फास्ट वर्क करता है, बस ध्यान रखिएगा कि थोड़ा सा भी डाउट नहीं होना चाहिए। माता रानी पे पूरा भरोसा करके तब इस मंत्र को चैंट करना स्टार्ट कीजिए और 21 दिन तो लगातार कीजिए। अगर आप बहुत ज़्यादा टाइम नहीं दे सकते तो 21 दिन ज़रूर से करना है, आपको कुछ ना कुछ रिज़ल्ट ज़रूर मिलेगा। एंड अगर आप लोग चाहेंगे तो मैं red tara mantra chanting वाली वीडियो भी आप लोगों को दूंगी, लेकिन अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो। और वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो, हेल्पफुल लगी हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप सभी खुश रहें, पॉजिटिव रहें, हेल्दी रहें, मुस्कुराते रहें, खुद से बहुत सारा प्यार करें। God bless you and thanks for watching.